इस साल की सबसे बड़ी ओपनर बनी सल्मान की फिल्म पहले दिन कमाये 29.1 करोड सल्मान खान ने एक बार फिर साबित कर दिया है कि वे बॉक्स ओफिस के सिकंदर हैं सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई है ट्रेन डिनालिस्ट तरहना दाश के मताबिक रेस्टीन ने पहले दिन करीब 29.1 करोड रुपे की कमाई की है फिल्म को क्रिटिक्स का अच्छा रिस्पॉंस नहीं मिला था बावजूद इसके फिल्म ने पहले दिन अच्छी कमाई की है इस फिल्म की फर्स्ट डे ओवर्सीज कलेक्शन भी शानदार रहे है रेस्टीन ने इन फिल्मों को छोड़ा पीछे ट्रीन डेन अलिस्प तरहना दाश के मताबिक रेस्टीन से पहले इस साल सबसे ज्यादा कमाई करने वाली टाइगर श्रॉप की फिल्म बागीद दो थी इस फिल्म ने पहले दिन करी 25.1 शुन्य करोड रुपे की कमाई की थी फिल्म ट्रेड इंगलिस्टर अमेश बाला के अनसार रेस्टीन के फर्स्ट डे ओवर्सीज कलेक्शन की बात की जाए तो USA से 2.1 करोड ऑस्टेलिया से 70 लाख और न्यूजिलेंड से 47 लाख रुपे की कमाई की है बाला के अनसार सल्मान की इस फिल्म के लिए मिला जुला रेक्शन देखने को मिला था सल्मान के फैंस के लिए यह फिल्म ब्लॉकबस्टर रही जबकि क्रिटिक्स के अनसार फिल्म ने निराश किया अभी विकेन के दो दिन बच्चे हुए है और शनिवार को इद को मौके पर दूसरे दिन की कमाई आकडा और भी चौकाने वाला हो सकता है आपको बता दें कि रेस टीन में सलमान के अलावा जेकलिन फर्नांडेज, अनिल कपूर, बॉबी देओल, डेजी शाह, शाकिब सलीम लीड रोल में है फिल्म के डायरेक्टर रेमोडी सूजा और प्रोडियूसर रमेश और आनी है